नमस्कार, FoodCravingsUnlimited में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे इडली डोसा का बैटर। ये देखो एकदम फूली फूली इडली बन के तैयार है। तो हम देखेंगे इसको कैसे बनाना है। इसके लिए लिया है मैंने चावल। यहाँ पे मैंने डोसा राइस यूज़ किया है, तो आप कौन सा भी बड़ा वाला मोटा वाला चावल ले सकते हो। ये देखो मोटा मोटा है एकदम। यहाँ पे मैंने तीन कटोरी चावल लिया है, एक कटोरी उड़द की दाल और थोड़ा सा फेनुग्रीक सीड एक चम्मच। इसको हमें सात से आठ घंटे तक भिगोना है। यहाँ इसको अलग-अलग भिगोना है। यहाँ पे मैंने पानी सात से आठ घंटे के बाद भी भीग के तैयार है। अब हमें लेना है पोहा। यहाँ मैं आधी कटोरी पोहा लिया है, उसमें पानी डाल के उसे अच्छे से धो के उसमें पानी डाल के उसको भीगने देंगे। फिर हम इसको मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे सबको। अब मैंने एक मिक्सी में चावल लिए हैं, उसको मैं पीस लूँगी अच्छे से, थोड़ा पानी डाल के। पानी ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा ही डालना है। अब एक बड़े बर्तन में निकाल लेंगे इसको। इस तरह से सेकंड बैच में मैं चावल के साथ पोहा डालूँगी, उसको भी अच्छे से पीस पीस लूँगी। थर्ड टाइम मैंने उड़द दाल ली है, उसको भी अच्छे से पीस के उसमें मिक्स कर देना है। चावल के पेस्ट के साथ मिक्स कर लेना है। अब इसको हम पाँच से सात मिनट के लिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको दस से बारह घंटे के लिए ओवरनाइट फर्मेंट करने के लिए रख देंगे। ये देखो दस से बारह घंटे के बाद बैटर एकदम फुला फुला तैयार है, फर्मेंट होके तैयार है। अब हम इससे बनाएंगे इडली। यहाँ पे मैंने एक इडली ट्रे को अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लिया है और इसमें हम डालेंगे बैटर। वहाँ पे मैंने इडली स्टैंड में पानी गर्म करने के लिए रख दिया है। इस तरह से पूरा ट्रे मैं भर लूँगी इडली का। ये देखो पूरा इडली तैयार है बनके। पंद्रह मिनट के बाद अब हम देखेंगे इडली बनके तैयार है। अब हम इसको ठंडा होने देंगे। दस मिनट के बाद देखो, ठंडा होने के बाद देखो इडली कितना अच्छा फूल के तैयार है। एकदम भी चिपकती नहीं है ट्रे को। देखो एकदम सॉफ्ट एंड Spongy इडली बनके तैयार है। मैं इसको आपको तोड़ के दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट है अंदर से। इसको हम सांभर के साथ Chutney के साथ खा सकते हैं। सांभर की रेसिपी की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है।
सांभर के साथ गर्मा गर्म इडली बहुत अच्छी लगती है। यहाँ पे मैं इसको नारियल चटनी के साथ सर्व करूँगी। कोकोनट चटनी बनाई है मैंने यहाँ पे। और हमारी गर्मा गर्म इडली खाने के लिए तैयार है।